नमस्कार दोस्तो मैं कमलेज दुबे आपको आज इस चैनल पर ये जो आप देख रहे हैं मेरे पीछे ये जंगलों में अक्सर घूमते आपको दिख जाते हैं कहीं किसी के घरों में जाने अंजाने दिख जाते हैं मैं आज ये वीडियो में आपको ये बताने वाला हूँ कि ये हमारे लिए डर का कारण नहीं है, ये हमारे लिए भय का कारण नहीं है, ये हम पर कभी भी हमला नहीं करते हैं, मुझे भी बहुत डर लगता है, मगर मैं कुछ मेरे पास में कुछ एसपर्ट लोग थे, जो उनने लाए और मुझे उनको हाथ लगाने में बहुत डर लगता मेरा मकसद यह है आप लोग उनको बताने के लिए कि मैं अपना डर कम किया हूं डर किस प्रकार से कम किया हूं इस वीडियो में आप देखोंगे क्योंकि मुझे इदिक जाते थे तो बहुत डर लगता था और मैं इनको यही प्रात्ना करके कहता था कि आप दूर से ही अच्छ हो जाए या इनको डर का हमारे से डर का आभास हो जाता है तो यह हम पर हमला करते हैं अन्य था यह हम पर कदाचित जान बूच कर हमला नहीं करते हैं तो यही संका मेरे मन में रहती थी कि हम रस्ते पर जा रहे हैं कहीं पर भी और पहर लग गया यह हम उनको नाग दिये या क कुछ भी ऐसा नहीं पता रहता है उनकों तकलीव होती उसकारण वह हमें daí तो यह अपने से कि वह इंसान आ रहा है ताड के नहीं घात लगाके नहीं बेठते हैं कि वह इस प्रकार का कुछ ही दिमाग में Worth function नहीं धाल स्पिर हाई इनकी खाने वाली वस्तु जैसे चुवा हो गया और भी जो खाते हैं इन लोग अगर इनको ये दिख जाता है अगर इनकी गंधा जाती है इनको तो ये उस पे घात लगाके फन उठाके बैठे रहते ताड़के कि ये मेरे पास में आए तो मैं हमला करूँ अन्यता हम इनसानों के लिए ये कोई नर्भक्षी नहीं है इनकी हम लोग पूजा करते हैं इनको हम भगवान मानते हैं इस वीडियो में मैं अपना डर किस परकार से कम करा हूँ आपको ये देखने में जो आपने संकर जी के गले में नाग देखे होंगे जो फन निकालते हैं उनका नाम है नाग राज बासुत उनी के ये चेले चपाटे हैं जो घूम रहे हैं अपना कमा खा रहे हैं कहने का मतलब ये है कि अपना घूम के कमा खा रहे हैं ये नाग लोग से नाग लोग है इनका एक अगर इनसे हम लोग अच्छा विभार करते हैं इनको हम नुक्सान नहीं पहुंचाते हैं इनकी कृपा हम पर सदा बनी रहे हैं कुछ लोंग इसे रेंगने वाला कीडा कहते हैं अनेक लोग अनेक अनेक परकार के कहते हैं कोई नाम दिये हैं उतनी तो मुझे जानकारी नहीं है मगर हमारे लिए ये हम इनकी पूजा करते हैं इनका एक तेवार भी हम मनाते हैं धूमधाम से इनका हमने मंदिर भी बनाये हैं तो वोई डर कम कैसे करें इस वीडियो में हम दिखाए हैं कि हमने अपना डर कैसे कम करें इनके बहुत सारे तेवार आते हैं नाग पंचबी भी हम धुमधाम से मनाते हैं हाँ ये एक ऐसा जीव है जो कि अपना पूरा सरीर रगडते हुए जमीन पर चलता है इनकी मैं कितनी भी तारीप करूँ मेरे लिए कम होगा मगर आप लोगों से यही बिंती है कि जो मैं इस वीडियो में दिखाया हूँ आप लोग ऐसा ना करियेगा क्योंकि आपको नुक्सान हो सकता है ये मेरे पास में कुछ लोग थे खड़े थे लाये पाले हुए हैं इसलिए मैंने इनको नाग नागीन का जोड़ा था इनके पास में तो मैं अपना डर कम करने के लिए ये वीडियो गनाया हूँ ये कोई जहरीले नहीं है नहीं तो आप जहरीले साब को पकड़ के गले में टंगाओ तो मेरे को स्रीप इनको इस पर्स करना था कि किस परकार इनको छूने से क्या महसूस होता है आप लोगों को भी इसकी जानकारी वीडियो देना था कि जो डरते हैं अब कुछ लोग तो ऐसे हैं कहने का मतलब ये है कि नहीं भी जहरीले हैं तो प्लास्टिक से भी डर जाते हैं प्लास्टिक के जो आते हैं उनसे भी वो डर जाते हैं तो मुझे भी कुछ इस प्रकार का डर था, तो जो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बता रहा हूं और दिखा रहा हूं, कि मैंने किस प्रकार उन्हें छुआ हूं, किस प्रकार उनका इसपर्स करा हूं, और मुझे बहुत अच्छा लगा है, और मेरे अंदर का जो रात क सपने आते थे जो भी मेरे को डर लगता था वो मेरा डर कम हो गया है वही डर आपको कम करने का इस वीडियो में मैंने बताया हूँ आप देख सकते हैं इस वीडियो में मैंने उन्हें किस परकार गले में टंगाया हूँ और किस परकार उन्हें हाथ में लिया हूँ तो अब हम चलते हैं अपने और आपको दिखाते हैं अगर आपको ये चैनल पसंद आया हो सस्क्राइब कर लीजिए और भी मैं ऐसे एनिमल जो डर लगते हैं अगर मेरे घर के आसपास या मुझे कहीं जानकारी मिलती अगर मैं वहाँ जा सकता हूँ तो उसके भी वीडियो आप लोगों प्रवाद यह एनिमल्स की उसमें आप जाके मेरे जो भी एनिमल्स मुझे मिलते हैं तो मैं आप लोगों को उनसा वीडियो दिखाऊंगा और आप कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा है जिससे कि मुझे प्रेहना मिले मैं और भी एनिमल्स की तो